हलो बच्चियों क्या हाल चल आपके देखो आप लोग को पता है कि हमारे क्जाम जो है ओ सी एका हो चाहे द लिगे हमारे और नो के आगे चले गए हैं हमारे सी बाले बच्चे चाहिए वो फांडेशन को हो चाहिए इंटर के हो चाहिए फाइनल के हो उनका यह जो में अटेम्ट था वो चुका है अब वो नॉंबर अटेम्ट ने जाकी मर्ज हो जाएंगे इसका मतलब होता है कि जो भी कुछ आपने मतलब यह माना जाएगा कि आपका हमारे इस आई सी आई के अंदर नौ में में यह एक्जाम हुआ ही नहीं है तो आपको उसी तरीके से आगे बढ़ना कुछ फीस अगर आपने पे किया एक्जामिशन फीस वो एजरिज आपका कैरिफोर्ट हो जागा कुछ सवाल आपके दि करना आपने खूद है इसलिए मैंने दोनों का लिख दिया कि आपकी स्टेज में और आपको क्या अब करना चाहिए ताकि टाइम प्रोपट तरीके से आपका यूज हो तो पहले में बात करता हूं अपने सी वाले बच्चों का सी अगर आप फांडिशन में और आपने में अ साथ से मेरा सजेशन है कि अब आपको क्या करना चाहिए अपने इंटर की त्यारी शुरू कर देनी चाहिए अभी आपका यह जुलाई का मेना की शुरूबात हुई है जुलाई औगस्ट सेक्टमबर अक्टूबर नमंबर में जाके एक्जाम होंगे मतलब लगवाद चार तो चार मेने करें करो रिविजन कर लिया है तो मेरे दिसापसे अगर त्यारी अच्छी हो हुचंगी एसbab्शिंट की और आपकी श्री हो कि हम पास करेंगे तो आपकी स्टरड़जी होनी चाहिए कि foundation के जो paper से उसका per day एक घंटे का आप time devote करो उनके revision पर आज आपने दो paper का revision कर लिया कल आपने बाकी दो paper का किसी एक chapter का फिर आप आगे बढ़े revision भी कैसे करना जी जो आपने notes बनाया हुआ है आपने जो notes बनाया हुआ है आप उससे revision कीजे हर एक chapter का एक या दो question हाथ से practice करते हैं सारे question revision के टाइम पर practice नहीं करते हैं कोई भी एक दो question जो आपको अच्छा लगता है आप उसको हाथ से practice कीजे और फिर हम क्या करते हैं कि अब आपका उसको बाकी questions को बस notes में पलटते कि हाँ जी हमने ऐसे किया था ऐसे किया था अगर आप कुछ भूल के हो in case तो आप video lectures में जाके उसको दुबारा एक बार revision कर लो यह बेस तरीका होता रिविजिन करने का अगर आप ऐसे revision करते हैं तो यह आप end तक मतलब एक्जाम तक पता नहीं कितनी बार revision कर लेंगे यह revision करने का तरीका हमारे सिब foundation वाले बच्चों के लिए नहीं है foundation में है आप inter में हो चाहे आप c.a कर रहे हो c.a में कर रहे हो c.a कुछ भी कर रहे हो यह सबको यही फॉलो करना चाहिए बच्चे यह तरीका हम लोगों ने भी फॉलो किया आपको भी revision करने का यही तरीका होता है खैर मैं आप main point पर आता हूँ मैंने का कि अगर आप c.a foundation का exam के त्यारी कर रहे थे और त्यारी आपकी हो चुकी है तो अब यह time waste करने के बजाए आप inter first group का कोई भी दो पेपर आपकी मर्जी कोई भी दो पेपर आप उसकी त्यारी शुरू कर सकते हैं है ना ताकि आपका अगर नौंबर तक में मालो कि यह foundation निकल गया तो अगला जो इंटर का exam होगा आप वहां पर या तो दो ग्रूप के लिए आप त्यार हो जाएंगे देने के लिए या फिर फिर्स ग्रूप एक ग्रूप भी देंगे तो बहुत अच्छी तरीके से आपक कौन से दो सब्जेक्ट होगा वह आपके उपर डिपेंड करता है वह आप सोचे कि यहां पर कौन सा दो पेपर आप उन्हीं पेपर की त्यारी शुरू करना जिन में जरली चेंज नहीं आते हैं जैसे कि आपका लो है आपका इंकम टैक्स है इसमें चेंज आते रहते हैं त कि त्यारी कर रहे थे उनको तो अब अगर लगता है कि ग्रूपन की त्यारी मेरी हो चुकी है तो पर प्रसीड कर जाना चाहिए ग्रूप टू के तरफ क्योंकि मेरे बच्चे नॉमर टेम्ड के टाइम पर आपको दुबारा फॉर्म करने का ऑप्शन दिया जाएगा कि अगर आपका सिए इंटर का गुरूप निकल चुका है और गुरूप टू की त्यारी कर रहे थे आप या गुरूप टू निकल चुका है तो मेरे बच्चे आपके पास आपको ज्यादा ऑप्शन बचा नहीं है आपको तो फिर आपको जो है उसी को और बेस तरीके से बनाओ और आप श्योर कर लो कि अगला जो एक्जाम होगा हम उसमें पास करेंगे करेंगे फाइनल की तियारी शुरू करना यह किसी भी तरीके इसे फायदे मन आपके लिए भी नहीं है क्योंकि एक्शली अभी तीन साल का आज कर्शिप आपको ट्रेनिंग होगा उसे बहुत लंब गएप होता हम वहां पर प्लानिंग कर लेंगे हां कुछ एडिशनल कोर्सेज जैसे कुछ के अच्छे कोर्सेज आपका जिसमें आपक नहीं होना चाहिए ताइम को प्रपर तरीके स्ट्राइज करें और फिर काम को आगे बढ़ाएं क्लियर यहां तक अब मैं आता हूं अपने स्यमें वाले बच्चों के पास सेम चीज अगर आप फाउंडेशन का एक्जाम दे रहे थे जून में और आपको लगता है किया या फिर मैं इंटर के त्यारी शुरू कर दूँ मेरे प्यारे बच्चों अगर आप फाउंडेशन को बहुत अच्छी तरीके से त्यारी कर चुके हैं क्योंकि ज्यादा कुछ उसमें होता नहीं पढ़ने पढ़ाने के लिए तो आप इंटर की त्यारी शुरू कर सकते हैं अगर आप बहुत अच्छी तरीकिस प्रिपेड है तो नो डाउट कि आपको भी क्या करना है एक दो घंटे नहीं हुई है तो आपके लिए तो बहुत अच्छा मोगा है जी अभी हमें कहीं इदोद नहीं जाना हमें यह जो एक्स्ट्रा टाइम मिला हुआ है इसमें और अच्छी तरीकी से पढ़ाई करके हम फांडेशन को क्लियर करेंगे इस बात को इन्शोर करेंगे फिर हमें किसी ऐसे पढ़ाई करनी है जो बच्छे हमारे इंटर गृप वन का एक्जाम दे रहे थे और वो पूरी तरीके से इंटर गृप वन की त्यारी कर चुके है तो अभी जुलाई औगस्ट और फिर सेप्टेंबर आएगा और पता नहीं है अभी कुछ कहाँ नहीं जा सकता लेकिन सेप्टेंबर में भी एक्जाम होंगे या नहीं होंगे इसका कोई भी अभी मतलब उस पे एक्सपेक्ट करना अभी पोस्टबल नहीं है जो हमारे देश में अभी सिनेरियों चलना बहुत बड़े बत्बाशाहिस भी हो गया कि पता नहीं कैसे कैसे नाम अब दिवांब का आणिंष के शुरू हो चुगे कोरूना का कोरूना का कोरूना तो मेरे कहने का मतलब है कि अगर आप मानलो इंट्रगूर्प वन की कि त्यारी अच्छी तरीके से करें ताइम वेस्ट मत करो। गुरुप 2 के कोई भी दो पेपर की त्यारी शुरू कर दो दो फेपर। गुर्ट वन का रीविजन आपको गुरूप में कमस्तम 2-5 गंटे देने हैं। रीविजन वैसे ही करना जैसे मैं वीडियो क्लास में नहा película हमिशा बताता हूं। या अभी भी मैंने आपको बताया हुए की कि दिविजन करें ग्याद से प्राइव करेंगे। तो 15 दिन, 20 दिन पहले आप ग्रूप 2 की त्यारी को बंद कर देना और ग्रूप 1 का रिविजन को और फास कर देना, अच्छी तरीके से एक्जाम देना, आप पास कर जाएंगे. और मज़े की बात है कि ग्रूप 2 का भी कुछ आपका अलड़ी आप त्यारी कर शुके है, सेप्टमबर के बाद जो बाकी बचावा चीज होगा, या बाकी बाकी जो बचेवे सब्जेक्ट्स होंगे, आप उनकी त्यारी करके अगले डिसमबर में एक्जाम देने के लिए करके डिसमबर में दोनों गुरूप के लिए बनीजीबल हो जाए, मेरा सिर्व यह मकसद है कि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आपके पास इतने खाली समय ना बचे कि मैं सोचू यार कि पता नहीं क्या होगा, कोरोना के बाद जिन्दगी बचेगी कि नहीं बचेगी, कहीं क प्रोडेक्टिविटी के साथ यूज करें, और अपने लाइफ को आगे बढ़ा है, यह फाल्दू की बात है, इन पर क्या सोचना और क्यों सोचना, लाइफ है, मैं तो कई बार आपको बता चुका हूँ, दुबारा कहता हूँ, कि जब भी कोई समय हमें मिलता है, अच्छा करूं, लोजिक इन परिट कहा है, अभी आप तो अभी इंटर या फांडेशन के बच्चे जो पच्छे फाइनल वाले है ना, मैंने उनके बार में कुछ यादा नहीं बताया, लेकिन जो पच्छे फाइनल वाले हैं, यहां के हो, जाहिए यहां के हो, वो फाइनल वाले प्रोफेशनल बच्चे हैं, हमारा एक एक दिन प्लानिंग के साथ शुरू होता है, और एक दिन प्लानिंग के साथ आगे बढ़ता है, तो आप उस चीज को करें, और लाइफ को इंज्वाय करें, इनकेस कुछ दिकत होती है, कुछ और भी सवाल आपके होते हैं, तो डाउट सेशन के टाइम पे, आप उसे अपना फोन काल करके, चाहें, मैसेज करके, आप उसे अपनी बाते पूझ सकते हैं, मैं हमेश्छा आपके लिए हूँ, एन हमेश्छा आपके लिए हूँ, यह सारी आते हैं, मैरी सिवक सजेशन है, करना क्या है, क्या नहीं करना वह आपके उपर डिपेंट करता है, तो बेस जज होता है, अपने आपके लिए खुद होता है, आप जजमेंट ले और आगे बढ़ें, आप सबको बाइबेट आटा, बाइबेट आटा, हैपी स्टेडी बिच आपके लिए, आपके लिए पकी स्टेड़ें, आपके लिए आपके लोगः वह स्टेड़ वह ले सम्झेदेद से चंगे इस आपके लिए cetеты, तो रखके उसावाँ जजमेंटिकर दोग से जबाई।